हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम लेसन थ्री प्रेम की नदी यमुना के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों हमारे देश की प्रमुख नदियों में यमुना नदी का नाम है। इस लेसन में हम पढ़ेंगे कि यमुना नदी का आ, क्या महत्व है और किस तरह से यमुनोत्री की, जहाँ से यमुना जी निकलना शुरू होती हैं, बहना शुरू होती हैं, वहाँ की यात्रा में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो आइए अब हम इस कहानी को पढ़ना, इस यमुना नदी के बारे में जानना शुरू करते हैं। तो हिंदुस्तान में बच्चों चार धाम माने जाते हैं। धाम मतलब पवित्र जगह होती हैं, जो कि कौन-कौन सी हैं? बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री। तो इनसे जुड़ी हुई कई सारी पौराणिक और धार्मिक कथाएं हैं जो ये और ये बहुत ही महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल भी हैं, मतलब देखने योग्य जगह हैं। इन चारों धामों में सबसे ज़्यादा प्राकृतिक सौंदर्य किस जगह में है और सबसे कम खर्चीली यात्रा है यमुनोत्री की। जो ये चारों जगह हैं, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री। जैसे कि आप यहाँ पिक्चर्स में भी देख रहे हैं कि बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री। तो इन सब में सबसे ज़्यादा कम खर्चे वाली जो यात्रा है वो है यमुनोत्री की। तो यमुनोत्री समुद्र तट से 10,805 फीट ऊंचाई पर है। यमुना की उद्गम स्थली, उद्गम स्थली मतलब जहाँ से यमुना नदी बहना शुरू होती है, उसके शुरू होने की जो जगह है उसे हम यमुनोत्री बोलते हैं। वो कहाँ पर है? उत्तराखंड राज्य में है, भारत के उत्तराखंड राज्य में है। और गंगोत्री के विरुद्ध दिशा में, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में, ऋषिकेश और उत्तरकाशी के बीच में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड के उत्तराखंड राज्य में और ऋषिकेश और उत्तरकाशी के बीच में। तो इस तीर्थ स्थल के लिए ऋषिकेश से हनुमान चट्टी के लिए बसें आदि मिलती हैं, मतलब यहाँ पर जाने के लिए। और आगे की जो यात्रा होती है वो पैदल, पालकी में, टट्टू या कुलियों को की पीठ पर की जाती है। तो हरिद्वार और क्षेत्र के अन्य मुख्य स्थानों से भी हनुमान चट्टी आसानी से पहुंचा जा सकता है। तो इसके दर्शन के लिए, जो यमुनोत्री जी के दर्शन के लिए बुजुर्ग और जो अपंग व्यक्ति होते हैं वो भी किसी देवी उत्साह से भरे हुए वहाँ पहुंचकर ही दम लेते हैं। तो वे हड्डियाँ कपा देने वाली ठंड की भी परवाह नहीं करते और एक तरफ उनकी आस्था होती है और दूसरी तरफ स्वयं यमुना नदी है जो गुप्त रूप से बहती हुई मैदानों में उतरती है। यमुना नदी बच्चों यमुनोत्री में कालिंद पर्वतों में स्थित ग्लेशियर से निकलती हैं। कहाँ से निकलती है? कालिंद पर्वत में स्थित ग्लेशियर से निकलती हैं और प्रयाग में आकर इसका अस्तित्व गंगा में विलीन हो जाता है।
लेकिन इसका महत्व जरा भी कम नहीं होता। गंगा यदि आध्यात्मिकता, पवित्रता और पाप से मुक्ति की नदी है तो यमुना प्रेम का प्रतीक है। तो सर्दी में अक्टूबर से लेकर अप्रैल मई तक छः महीने बर्फ़ जम जाने के कारण बद्रीनाथ मंदिर के द्वार बंद रहते हैं, इसलिए इस समय यात्रा भी स्थगित रहती है और बर्फ़ पिघलने पर अप्रैल मई में यह यात्रा फिर से शुरू होती है। उस समय यात्रियों की संख्या भी सबसे अधिक होती है और बद्रीनाथ के बाद गंगोत्री और केदारनाथ धाम भी यात्री जाते हैं। तो यहाँ तक अच्छी सड़कें और धर्मशालाएँ आदि हैं और इनकी तुलना में यमुनोत्री बहुत कम यात्री पहुँचते हैं। यमुनोत्री पहुँचने के लिए मोटर वाहन का रास्ता स्यानोचट्टी तक ही जाता है। यात्री अपना वाहन यहीं छोड़ छोड़कर हनुमान चट्टी पहुँचते हैं और यहाँ हनुमान गंगा डोडीताल से आती हुई यमुना में मिलती है। यहाँ का प्राकृतिक दृश्य बहुत ही सुहावना होता है, बहुत ज़्यादा नेचुरल सीन है यहाँ पर। और यहाँ से यात्री जीप से फूल चट्टी पहुँचते हैं और यह यात्रा जोखिम भरी होती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा खतरों वाली यात्रा होती है ये, क्योंकि यहाँ पर जो पहाड़ियाँ हैं और खाड़ियाँ हैं वो मिट्टी की हैं और नई नई बनी सड़कें घुमावदार हैं। तो बरसात से ये सड़क फिसलन भरी भी हो जाती है और जिससे हर समय दुर्घटना होने के डर बना रहता है। तो फूल चट्टी से यात्रियों को पैदल ही जाना पड़ता है, लेकिन बहुत से जो लोग होते हैं वो टट्टू, कांधी या डांडी में यात्रा करते हैं और दूसरे दिन सूर्योदय के साथ ही यात्री यमुनोत्री के लिए निकल पड़ते हैं। और समुद्र तल से तैंतीस सौ तेईस मीटर की ऊंचाई पर स्थित इस स्थान की यात्रा फूल चट्टी से और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, क्योंकि ये रास्ता इस स्थान पर पथरीला, संकरा मतलब कम चौड़ा है और फिसलन भरा है और ख़तरनाक है। तो यमुनोत्री में शिखर पर एक छोटा सा मंदिर नज़र आता है जिसमें यमुना और श्री कृष्ण जी की मूर्तियां हैं और मंदिर का जो शिखर है वो समुद्र तल से चवालीस सौ इक्कीस मीटर ऊंचा है। यमुनोत्री पहुंचने पर सबसे पहले यात्री वहां के साफ और ठंडे जल में स्नान करते हैं और यहाँ यमुना बाल्यावस्था में है, मतलब अपने बचपन की स्थिति अवस्था में है, बचपन की अवस्था में है। और यमुना का जो निर्मल मतलब साफ और जो मनोहारी रूप है, मन को हरने वाला, वो यात्री के हृदय में अपने आप ही भक्ति जगा देता है। स्नान के बाद यात्री दिव्य शिला का पूजन करते हैं जो सूर्य कुंड के पास है। इस शिला में सल्फर युक्त गर्म पानी के स्रोत निकलते हैं। यहाँ यमुना की पूजा की थाली में मिठाई, लाल चुनरी, चूड़ियाँ, सिंदूर, शीशा, नारियल और फूल आदि का सामान होता है। तो बच्चों, आपने इस लेसन में पढ़ा कि किस तरह से यमुना यमुनोत्री की जो यमुनोत्री धाम की यात्रा है वो हमारे हिंदू धर्म में कितनी महत्वपूर्ण है और वहाँ पर यमुना जी का उद्गम स्थल है और वहाँ की यात्रा कितनी ज़्यादा मुश्किल होती है। लेकिन फिर भी लोगों में इतनी आस्था होती है जो इतने मुश्किल रास्ते से पार करके भक्ति में होकर के यमुनोत्री तक जाते हैं और उससे अपना सौभाग्य समझते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमारे हिंदू धर्म में यमुनोत्री का एक चारों धामों में से एक धाम है जो कि बहुत ही प्रसिद्ध है और बहुत ही मान्यता वाला है। तो आशा है आपको ये पाठ समझ में आया होगा। Thank you.